की जो खबर है, ये खबर सुनकर यकीन नहीं होगा। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए। अचानक से चाइना ने पीएम मोदी की तारीफ की है और भारत की इकोनॉमी को लेकर बहुत अच्छी अच्छी बातें कही है। एकदम से लगेगा सूरज पश्चिम से कैसे उगाया। आखिर क्या है A fifty इंडेक्स जिसके पीछे पड़ा हुआ है चाइना। अब चाइना की इकोनॉमी में अफरा तफरी मची हुई है तो दूसरी तरफ भारत की तारीफ कर रहा है। आखिर चल क्या रहा है? बहुत सारी चीजें चल रही है चाइना के अंदर। इन्वेस्टर्स परेशान है अलग और युवा वर्ग परेशान है अलग। जानेंगे क्या कुछ चल रहा है यहाँ पर। हमेशा की तरह CIS newnetwork के इस एपिसोड में जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। सबसे पहले बात करें चाइना की तो स्क्रीन पर ब्लूमबर्ग की एक खबर देखिए। शी जिनपिंग ने मिक्स्ड मैसेज दिया, एक ऐसा मैसेज जिसके बाद इन्वेस्टर्स अपना सर खुजला रहे हैं, करूं तो करूं क्या, क्या आगे बढ़ना है, चाइना के अंदर इन्वेस्टमेंट करना है या नहीं करना है। जिनपिंग हाल के दिनों में कई देशों के नेताओं के साथ मिल रहे हैं, यहाँ तक कि बड़े-बड़े बिजनेसमैन के साथ मिल रहे हैं। जब जिनपिंग अमेरिका गए थे तो बिजनेस फोरम में उन्होंने बड़े-बड़े बिजनेस के लीडर से बातचीत की, मुलाकात की। तो इरादा ये था कि ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आए, पर अचानक से इन्होंने एक नया नियम ला दिया गेमिंग का, और नए गेमिंग के नियम जो दिसंबर 22 में लाए गए, 80 बिलियन धो कर ले गया मार्केट से। अब जरा सोचिए, गेमिंग के जो बड़े-बड़े जाइंट है वो बड़ी परेशानी में फंस गए। टेंसेंट, इसके अलावे वीचैट, बहुत सारे यहाँ पर प्लेटफॉर्म जो इस वक्त डाउन पर जा रहे हैं। इन्वेस्टर्स सोच रहे हैं पैसा लगाऊं या ना लगाऊं, लगाऊंगा तो पता नहीं आगे चाइना कौन सा नियम ले आएगा। वैसे आपको बता दें, कहा जा रहा है कि चाइना ने इस नियम को वापस ले लिया है और चाइना ने उन लोगों को सजा भी दी है कथित तौर पर जिन लोगों ने ये नियम बनाए हैं। हालांकि नियम देखकर समझ में आ रहा है कि ये तो कहते हैं कंगाली में खुद से पानी डालकर आटा गीला करना, वैसा वाला हाल चाइना ने किया था अपनी इकोनॉमी के लिए। ब्लूमबर्ग की एक दूसरी रिपोर्ट देखिए, चाइना के वर्कर्स इस वक्त सबसे बड़ा ड्रॉप देख रहे हैं सैलरी में, जो रिकॉर्ड तोड़ ड्रॉप है। 2016 के बराबर की सैलरी अभी ऑफर की जा रही है। क्यों, क्या करेंगे? डिफ्लेशन का शिकार है फैक्ट्रियां, फैक्ट्रियों के बने बनाए माल तो बिक नहीं रहे हैं और पैसा जब तक आएगा नहीं और मुनाफा जब तक ज़्यादा नहीं आएगा तब तक न तो फैक्ट्री चलेगी और न ही मजदूरों को पैसे दिए जा सकते। और यही कहानी इस वक्त चाइना के अंदर चल रही है। डिफ्लेशन का शिकार चाइना खुद अपनी फैक्ट्रियों को किसी तरीके से चला रहा है और अब जब नई हायरिंग हो रही है तो इस हायरिंग में पुराने, बहुत पुराने लेबर कॉस्ट दिए जा रहे हैं। इसका मतलब ये हो गया, आना है तो आओ वरना यहाँ से जाओ, हमें उतनी भी ज़रूरत नहीं है।
और ये चीज़ ना चाइना के लिए बड़ी खतरनाक होने वाली है। डिफ्लेशन को ऐसे ही नहीं कहा जाता है कि दुनिया की सबसे खराब चीज़ है। एक बार को महंगाई अच्छी है लेकिन डिफ्लेशन अच्छी नहीं है। सस्ती होती चली गई चीज़ें, फैक्ट्रियां हो गई बंद, और जब फैक्ट्रियां बंद हो गई तो मशीन हो गए जर्जर, और उसके बाद फिर अचानक से डिमांड बढ़ा मार्केट में और मार्केट में प्रोडक्ट देने हैं, फैक्ट्रियों के ताले खुले, अब मशीनें हैं जर्जर, फिर से मशीनों को लाओ, फिर से इंफ्रास्ट्रक्चर को बनाओ, सारी चीज़ों को तय करो। यूं ही नहीं कहते हैं कि एक बार कोई भी देश अगर डिफ्लेशन का शिकार हो गया तो वो 10 से 20 साल तक उसी में अटका रहता है, एक लूप में फंस जाता है। तो ये हो रहा है चाइना के साथ। आपको बता दें, इन्वेस्टर्स ये सोच रहे हैं कि शायद जो पहले पैसे लगा चुके हैं ये साल शेयर मार्केट के लिए बढ़िया हो, इस साल हमें ज़्यादा प्रॉफिट मिले। अब हुआ क्या है, क्या है A fifty index? स्क्रीन पर रॉयटर्स की एक खबर देख सकते हैं। चाइना के मनी मैनेजर इस वक्त लगे हैं A fifty index के पीछे। अब मन में ख्याल आएगा कि ये नया A fifty index क्या है, तो हमने आपको बताया था blue chip C S I three hundred, ये वैसी कंपनियां थी, 300 ऐसी कंपनियां जिन कंपनियों के ऊपर चाइना का शेयर मार्केट निर्भर करता था। कहने का अर्थ था कि पक्का तय था कि ये 300 तो प्रॉफिट लाकर घर में देंगी ही देंगी। पर जब नसीब खराब हो तो आप हाथी पर क्यों ना बैठे हो, कुत्ते फिर भी काट लेते हैं। हुआ ये कि इसमें भी 11% की गिरावट देखने को मिली है। अब चाइना क्या कर रहा है? अब चाइना A fifty पर नजर रख रहा है। अब ये A fifty क्या है तो आपको बता दें, फंड मैनेजर्स ने क्या करा, निकाला कि 50 कंपनियों को निकालते हैं, अलग-अलग सेक्टर के जो लीडर हैं टॉप के, उन कंपनियों के स्टॉक में कैसे फंड आएगा, कैसे ये आगे बढ़ेंगे, कैसे ये देश को प्रॉफिट देंगे, पहले 50 को देखते हैं और इन 50 को A fifty index का नाम दिया गया है। अभी मनी मैनेजर्स लगे हुए हैं A fifty index में कैसे चाइना की इकोनॉमी को ठीक किया जाए। खैर, ये तो रही चाइना की स्थिति। अब बात करें अपनी, चाइना में चीज़ें गड़बड़ हो रही है तो इसका असर हम पर भी पड़ रहा है। जैसे देखिए, हमारे जो मेटल के दिग्गज हैं उनके शेयर गिर रहे हैं क्योंकि हमारा स्टील विस्टील भी चाइना की तरफ जाता है। पर इन सब के बीच में ना एक पश्चिम से सूरज उगने वाली बात कर दी है। ये ग्लोबल टाइम्स, स्क्रीन पर आर्टिकल देखिए, ग्लोबल टाइम्स ने कभी भी भारत के लिए अच्छी बातें नहीं लिखी है, अच्छा सुनने को तो तरस जाएंगे। हाल में ग्लोबल टाइम्स ने क्या लिखा था, चाइनीज कंपनियों के ऊपर एक्शन ले रही है सरकार, अपने लिए गर्त में जाने का रास्ता ढूंढ रही है। ये दूसरा आर्टिकल देखिए, ग्लोबल टाइम्स ने क्या लिखा कि भारत दुनिया की तीसरी अर्थव्यवस्था बन जाएगा, लेकिन निर्भर करता है अगर अपनी सोच ठीक रखी तो। और ये तीसरा आर्टिकल देखिए जिसमें ग्लोबल टाइम्स ने लिखा कि भारत का जो नया इंपोर्ट मैनेजमेंट सिस्टम है ना, बड़ा खतरनाक है उसकी इकोनॉमी के लिए। और ये कब कहा था, जब भारत ने लैपटॉप हार्डवेयर, IT hardware पर कई सारे रिस्ट्रिक्शंस लगाने शुरू कर दिए। तो ग्लोबल टाइम्स से हमने कभी ये उम्मीद नहीं करी थी कि कभी ये भारत के बारे में अच्छा कह सकता है, पर ऐसा हुआ है। स्क्रीन पर आप इस वीडियो को देखिए, इस आर्टिकल को देखिए, इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। भारत की बढ़ती आर्थिक और रणनीतिक ताकत का लोहा चीन भी मानने लगा है। दरअसल चीन की ये सरकारी अखबार, इसमें एक लेख लिखा गया है और भारत के बदलाव की तारीफ की गई है। सबसे पहले तो इन्होंने जो शब्द इस्तेमाल किया है भारत नैरेटिव, इन्होंने India इस्तेमाल नहीं किया है। दूसरी बात, ये जो लेख है शंघाई में फुदान यूनिवर्सिटी है, उसके दक्षिण एशिया के मामलों के जानकार हैं झांग दियाजोंग, इन्होंने लिखा है और इन्होंने कहा कि मैं गया था भारत और पिछले चार साल में भारत कितना बदल गया है ये मैंने देखा। उन्होंने कहा कि भारत के लोगों की सोच बदल गई है, बातचीत करने का तरीका बदल गया है। अब भारत राजनीतिक और सांस्कृतिक तौर पर भारत का जोर भारतीय लोकतंत्र पर ज़्यादा है। भारत अब औपनिवेशिक दौर की छाया से दूर हो रहा है और विश्व गुरु की तरह काम कर रहा है। मोदी सरकार की विदेश नीतियों की जमकर तारीफ की गई है। ये जो आर्टिकल में जगह-जगह आप देख रहे हैं, इन्होंने विदेश नीति को, आर्थिक नीति को, हर चीज को यहाँ पर इन्होंने बड़ी तारीफ करते हुए कहा है कि भारत आज ध्रुवीय दुनिया में एक मजबूत पक्ष बनकर उभर रहा है। हमने आपको पहले भी कई बार कहा है कि ये जो ग्लोबल टाइम्स है, अगर इसमें आर्टिकल छपते हैं तो इसका मतलब है कि सरकार का हाँ है। सरकार अगर हाँ न कहे तो यहाँ कुछ नहीं छपता है। अब इन्होंने क्यों छापा इस चीज़ को, अचानक से ये हृदय परिवर्तन कैसे हुआ है, ये आने वाले समय में पता चलेगा। पर फिलहाल के लिए ये भारत के लिए बहुत ही अच्छा है। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।